अगर हम Bollywood की बात करें तो आज हम एक ऐसे Bollywood actor के बारे में बात करने जा रहे हैं जो यूं तो कई साल पहले ही दुनिया को अलविदा कहकर जा चुका है, लेकिन फिर भी बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो इस एक्टर की मौत से वाकिफ होंगे। जी हां, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस एक्टर ने कई फिल्मों में विलेन का किरदार निभाया है और कई फिल्मों में कॉमेडी भी की है। इसके अलावा यह एक्टर salman khan, Govinda और shahrukh khan जैसे कई सुपरस्टार के साथ काम कर चुका है। जी हां, दरअसल हम यहां किसी और की नहीं बल्कि nirmal pandey की बात कर रहे हैं, जिसने फिल्म हद कर दी आपने में गोविंदा के दोस्त संजय का किरदार निभाया था। इसके अलावा निर्मल ने फिल्म प्यार किया तो डरना क्या में ठाकुर विजय का किरदार भी निभाया था। यानी अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो लोग निर्मल को विलेन के किरदार में देखना ज्यादा पसंद करते थे। वो इसलिए क्योंकि विलेन के रूप में निर्मल ने लोगों की नजरों में अपनी एक अलग ही छवि बना ली थी। यहाँ तक कि कई फिल्मों में निर्मल की हंसी इतनी खौफनाक थी कि लोग इनकी हंसी सुनकर ही डर जाते थे। गौरतलब है कि फिल्म हम तुम पे मरते हैं में निर्मल ने जो विलेन का किरदार निभाया था, उसे लोग आज भी याद करते हैं। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि निर्मल का जन्म 10 अगस्त 1962 को हुआ था। बता दें कि nirmal pandey ने बैंडिट क्वीन फिल्म में भी काम किया था और उन्हें इसी फिल्म से काफी पहचान मिली थी, जिसके बाद उन्होंने Bollywood की कई फिल्मों में काम किया। इसके साथ ही nirmal pandey को बेस्ट एक्टर का अवार्ड भी मिल चुका है। वैसे जो लोग नहीं जानते उनकी जानकारी के लिए हम बता दें कि nirmal pandey की मौत भी हार्ट अटैक से हुई थी। जी हां, उस समय उनकी उम्र महज 47 साल थी। हालांकि आज के समय में 25 साल के युवक को भी हार्ट अटैक आ जाता है। गौरतलब है कि nirmal pandey की मौत 18 फरवरी 2010 को हुई थी, मगर मरने से पहले nirmal pandey ने Bollywood को कई बेहतरीन फिल्में दी है। जी हां, वो वास्तव में एक अच्छे एक्टर और एक अच्छे इंसान थे। अब भले ही उन्होंने फिल्मों में एक विलेन का किरदार निभाया हो, लेकिन वास्तव में वो विलेन नहीं थी। यानी अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो अपनी निजी जिंदगी में निर्मल किसी हीरो से कम नहीं थी। हालांकि ये बात अलग है कि Bollywood में कभी उनकी मौत का जिक्र नहीं किया गया। शायद यही वजह है कि बहुत कम लोग उनकी मौत के बारे में जानते हैं। गौरतलब है कि nirmal pandey ने अपनी दमदार एक्टिंग से लोगों के दिल पर अपनी एक अमिट छाप छोड़ी है। जी हां, आज भले ही वो हमारे साथ नहीं है, लेकिन फिर भी वो हमारे दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगे। अब यूं तो उनकी मौत को करीब 8 साल का लंबा समय बीत चुका है, लेकिन फिर भी हम दुआ करते हैं कि भगवान उनकी आत्मा को शांति दे।